महराश्ट्र के उपमुख्य मंत्री मानिय श्री देवेंद्र पर्णवी जी से मैं स्वागत संबोधन हेतु अनुरोध करती हूँ हिंदवी स्वराज्या चे सरसंस्थापक छत्रपती शिवाजी महराज यन्ना मानाचा मुझरा करतो भारतीय राज्य घटनेचे शिल्पकार भारत रतन डॉक्टर बाबासे बाम्बेड कर यन्ना मानवंदान आर्पित करतो आज आपलेया मने उपस्तित अखिल विश्वातिल सर्वाधिक लोक प्रिय नेते आज आपलेया सर्वांचे लाड़के प्रधार मंत्री आजरनिय नरेंद्र भाई मोधी जी मानानिय गवर्नर सहेब राज्याचे लोक प्रिय मुख्य मंत्री एकनाच शिंदे जी आपलेया सर्वांचे लाड़के नेते मानानिय नितीन जी गड़करी मंचावर उपस्तित राउसाइब दानवे जी डॉक्टर भारतीताई पवार चंदरशेखर जी बावन कुले आणि या ठिकानी उपस्तित समोर्बस लेले सगले मंत्री जेश्ट नेते आणि उपस्तित सर्व नाकपूर विदर्भातिल माजा भगीनी आणि बंधुन्दो आदरणिय प्रधान मंत्री जी मैं सबसे पहले नाकपूर की जनता की और से आपका बहुत बहुत दिल से स्वागत करता हूँ हमारी ये बहुत मन से प्रार्थना थी कि हिंदुरुदय समराठ बाड़ासाइब ठाकरे समरुद्धी महामार्ग का उद्गाटन केवल और केवल आपके हातों से होना चाहिए बीस साल पहले ये सपना देखा था पर आप नहीं होते तो ये केवल सपना रहता ये कभी पूरा नहीं हो सकता था आपने ताकत दी आपने हिम्मत दी आपने होसला दिया और आपने जिम्मेवारी दी तो ये समुरुद्धी महामार्ग हम लोग यहां पर कर पाए बहुत कम लोगों को उस समय यकीन था कि इस प्रकार का रास्ता बन सकता है लेकिन एक व्यक्ति था जो पहले दिन से मुझे पर यकीन रखकर इस पर काम कर रहा था और उस व्यक्ति का नाम है उस समय के मेरे मंत्री मंडल के मंत्री और आज के मेरे मुख्य मंत्री एकनाथ शिंदे जी जो पहले दिन से रास्ते पर उतर कर इस सारे मार्ग के लिए काम करते रहे हमने सारे जन प्रतिनितियों को सारे पारिटियों को एकत्रित किया सारे पत्रकारों को एडिटर्स को एकत्रित किया उनके सामने हमने इस संकलपना को रखा उनके जितने सवाल ते सवालों का जवाब दिया और उसके बाद हमने इसकी शुरुवात की सबसे पहले भूमी अधिक रहन एक बहुत महुत पुरुण विशे था उसके लिए काफी राशी चाहिए थी कोई बैंक देने को तयार नहीं थी प्रदान मंत्री जी हमारे महाराश्च सरकार के कुछ बेटे ऐसे जिनके पास बहुत पैसा है MMRDA है, MIDC है, SIDKO है तो हमने उनको कहा कि सारा पैसा बंबई में कमा के बंबई में मत लगाईए अब ये पैसा विदर मराटवाडा और उत्तर महाराश्च को भी लगाईए हमने उनसे पैसा उधार लिया और सारी जमीन का अधिगरण किया केवल मात्र नौ महने में 700 किलोमेटर के जमीन का हमने अधिगरण किया एक भी लिटिगेशन नहीं हुई और मैं ये बताना मेरा फर्ज मानता हूँ हमारे एकनाच शिंदे जी ने स्वयम जाकर वहाँ पर सिगनेचर की क्योंकि उस समय के उनके नेता गाउ में जाकर विरोध करते थे उन्होंने गाउ में जाकर सभा ली और कहा एक इंच भी जमीन मत दीजिए पंद्रा दिन में उस गाउ की एक एक इंच जमीन हमको लोगों ने दी और एकनाच शिंदे स्वयम जाकर वहाँ पर सिगनेचर की और हमने पूरा सम्रुद्धी महामार्ग का अधिगरहन यहाँ पर किया और साथ साथ एक नया मॉडल तैयार किया जिसमें हमने हमारी MSRDC को पचास हजार करोड के भुमिया मुंबई के प्लॉट्स यह हमने उनको दिये उनका नेटवर्थ बढ़ाया और लैंड सिक्यूरिटाइजेशन मॉडल पे सबसे पहले पैसा जमा किया सारी बैंकों को बुलाया सबसे पहले SBI ने आठ हजार करोड रुपे हमको दिये और उसके बाद सारी बैंकों ने पैसे दिये पैसी की कोई कमी नहीं पड़ी आज पचास हजार करोड रुपे का ये महामार्ग तैयार हुआ है और प्रदानमंत्री जी आपने जो नया लैंड कि सेकुरिटाइजेशन का मॉडेल लाया है और मॉडेटाइजेशन का मॉडेल लाया है मैं दावे से कहता हूँ आने वाले दो साल में इस महामार्ग से पचास हजार करोड रुपे हमको मिलेगा जो अन्य इंफरस्ट्रक्चर पर हम लगाएंगे इतना जबरदस्त ये मॉडेल तेयार हुआ है और एक चीज़ का उलेक में करना चाहता हूँ आपने भारत को गती शक्ती नाम की एक ऐसी योजना दी है जो विश्व की सबसे अच्छी योजना है सबसे थॉट्फुल सबसे कलपना शक्ती की योजना है जो भारत के चित्र को बदलेगी गती शक्ती का एक उधारण ये महामार्ग भी है इस पर रोड बना है इसमें हमारे पास रेलवे के लिए जगा हमने रखी हुई है इस पर हम लोग सेमी हाइस्पीड कारगो ट्रेन चलाना चाहते है उसकी पूरी जगा हमने अधिकरेट करके रखिये इसमें हमने मल्टी उटिलिटी कोरेड़ तैयार किया है इस मल्टी उटिलिटी कोरेड़ में मैं भारत सरकार का और आपका अभारवेद करूँगा 2017 में हमने आप से निवेधन किया कि इसके उपर गैस पाइपलाइन बने आपने गैस पाइपलाइन का काम शुरू किया असी प्रतिशत गैस पाइपलाइन का काम हो गया महाराष्ट के 20 जिलों में सीधा गैस, CNG, उद्योगों के लिए और वेहिकल्स के लिए अब इस पाइपलाइन के माज़म से पहुचेगा साथ-साथ हमने पेट्रोलियम प्रोडक्ट पाइपलाइन की भी मांग की है वो भी पूरी होगी इसके साथ-साथ जो अंडर सी केवल है जिसके कारण डेटा सेंटर की एको सिस्टिम तयार होती है वो पूरा अंडर सी केवल हम इसके माज़म से ला रहे है जिसके कारण पूर एक शेत्र में हम लोग डेटा सेंटर्स तयार कर पाएंगे और साथ-साथ ट्रांस्विशन की HVDC लाइन भी यहीं पर पड़ेगी उसका भी परेडर हमने तयार किया है देड़ सो मेगेवेट बिजली जनरेशन की भी सोलर में विवस्ता की है तो कुल मिलाकर गती शक्ती का एक बहुत बड़ा उधारण यहाँ पर हमने किया है और अब आपने जो योजना दिया है इससे उसको और हम और समरुद करेंगे मैं इस निमित्त से आपको इतना ही निवधन करना चाहता हूँ आने वाले दिनों में क्योंकि आज आपने और गड़करी जी ने और नई सवगा अथन को दी है यहाँ पर हमारे रेल्वे स्टेशन इतने सुन्दर हो रहे है अब रेल कनेक्टिविटी है, रोड कनेक्टिविटी है, हाइस्पीड रेल भी होने वाली है और उसके साथ साथ आपके ही आशिरवात से अगले एक मेने में नाकपूर एयरपोर्ट के भी भूमी पुजन के लिए हम आपको बुलाने वाले है तो सारी मल्टी मॉडल कनेक्टिविटी यहाँ पर होगी तो मैं ऐसा मानता हूँ कि आज 14 जीने हमने JNPT पोर्ट से जोड़े और हमारे मुख्यमंत्री जी गर्चिरोली और गुंदिया को भी जोड़ने जा रहे है तो पूरा महाराष्ट्र यह पोर्ट लेट डिवलप्मेंट का एक नया मॉडल इस महामार्ग के माध्यम से करेगा और माननियम प्रधानमंत्री जी मैं इस समय कुछ लोगों का उल्लेक जान बुचकर करना चाहता हूँ विशेश रूप से इस महामार्ग को बनाते समय हमारे राधेशा मोपलवार होंगे यह हमारे मनोच सवनिक होंगे हमारे प्रविण प्रधेशी होगे हमारे गायकवाड होगे मैं जिनके नाम का उल्लेक नहीं कर पाया उनकी माफी मांगता हूँ पर इस टीम ने जो काम किया है वो बहुत जबरदस्त काम इनों ने किया है और इनके कारण यह महामारग हो पाया है और अगले पादान पर नागपूर से गोवा इसी प्रकार का महामार्क जो मराठवाला वेस्टन महाराष्ट और विधर्प को इंटिग्रेट करेगा इसकी भी संकल्पना हमने तैयार की है मैं आपका बहुत विशेश आभार मेरा समय समात्थ हो चुका है फिर भी मैं इसलिए मानना चाहता हूँ कि आपकी गती लोगों के ध्यान में आनी चाहिए आज जो दो प्रोजेक्ट हो रहे हैं मेट्रो फेस टू और नाग नदी का जो आज सववर्धन का हम कारेकरम कर रहे हमारी पिछली सरकार में हमने ये दोनों प्रोजेक्ट भेजे थे आपने फास्ट रैक पर रखे थे कुछ क्वेरीज आई थी बीच में सरकार बदल गई धाई साल में उन क्वेरीज का जवाब भी पिछली सरकार ने नहीं दिया और जैसे ही सरकार बदली हमने क्वेरीज पूरी की प्रधान मंत्री जी मैं आपके कारेले में गया और आपके कारेले में जाकर प्रधान मंत्री कारेले को मैंने बिंती की हमने क्वेरीज पूरी किये आपके कारेले ने मात्र 35 दिनों में ये सारे दोनों प्रोजेक्ट को प प्रधान मंत्री जी आपका प्यार नाकपूर पर विदर पर ऐसा ही बना रहे एम जेसी सोगात अपने हमको दी है वंदे भारत ट्रेन आपने दी है इन सब के लिए इन सभी के और से मैं आपको बहुत बहुत आपका आपका आभार व्यक्त करता हूं और अपने शब्दों को विराम देता हो जै हिन, जै महाराष्ट्र, जै भारत, वंदे मात्रा हूं